hello friends, मैं हूं रश्मि। रश्मि की family kitchen में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं बनाऊंगी बहुत ही स्वादिष्ट आलू मेथी मटर की सब्जी। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनती है इस तरीके से ज़रूर बनाना। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ methi ki sabji बनाने के लिए मैंने एक गड्डी मेथी ली थी, तो उसको अच्छे से साफ कर लिया है और डंठल भी लिए हैं इसके देखिए, और इसको धुल लिया था, पानी भी सूख चुका है। तो इस तरीके से देखिए साफ करा है, तो बिल्कुल पत्ती पत्ती नहीं लेना है, डंठल भी लेना है। तो बढ़िया से साफ हो चुकी है और कट करने से पहले ही मेथी को धुलना है, जिससे कि पौष्टिक तत्व खत्म ना हो, हमेशा ये याद रखना है। तो चलिए मेथी को कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेथी को अच्छे से देखिए मुट्ठी में भरना है इस तरीके से, और इसको इस तरीके से आधा आधा कट कर लेना है और एक सा कर लेना है। बढ़िया से चाकू से कट हो जाती है। मेथी को आप बड़ा बड़ा ही कट करें, जो सब्जी में दिखती है तो बहुत ही बढ़िया लगती है और टेस्टी सब्जी बनती है। तो इसी तरीके से मैंने आलू methi ki sabji की रेसिपी भी अपलोड कर दी है, चैनल पर आ चुकी है, ज़रूर देखें। तो यहाँ पर मेथी कट हो चुकी है। तो यहाँ पर लिए फ्रेश मटर एक कटोरी, मार्केट में बहुत ही बढ़िया मटर आने लगी है। तो मेथी में मटर डालें, बहुत ही बढ़िया सब्जी बनती है। और यहाँ पर नए आलू को कट कर लिया है, अच्छे से चार से पाँच बार धो लिया है। नए आलू में methi ki sabji बहुत ही बढ़िया बनती है। और यहाँ पर दस बारह मिर्च, हरी मिर्च को कट किया है, हरी मिर्च ही डालेंगे इसमें पूरी। और सारी देखिए सब्जी कट हो चुकी। तो चलिए बनाते हैं इसकी बढ़िया से टेस्टी सब्जी। तो यहाँ सरसों का तेल डालकर इसको गर्म करना है। तो यहाँ तेल अच्छे से गर्म हो गया तो इसमें डाल देने जीरा। तो उसके बाद जीरा देखिए क्रैक हो जाए तो उसमें हींग भी डालनी है। और देखिए लहसुन कट किया है तो लहसुन डालेंगे। लहसुन जब तक देखिए ब्राउन हो रहा है तब तक मैंने देखिए जो कटी हुई हरी मिर्च है तो मेथी में ही ऐड कर दिया है, उसमें ही डाल देना है। जब डालेंगे इसमें तेल में नहीं भूनना है, आप भूनना चाहें तो भून सकते हैं। जैसे भस वगैरह लगती है ना घर में, जैसे किसी को आपको, तो आप इसमें मेथी में डाल दीजिए तो भस वगैरह नहीं लगती है। तो जैसे ही लहसुन बढ़िया से भून चुका था तो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं आलू। यहाँ पर एक ज़रूरी बात याद रखनी है, आलू डालने के बाद आपको मिक्स कर देना और तीन से चार मिनट अच्छे से इसको फ्राई करना है। इससे हमारी सब्जी भी बहुत ही बढ़िया बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। और मटर को थोड़े बाद में ऐड करेंगे जब आलू फ्राई हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो बढ़िया से आलू को फ्राई कर लिया है यहाँ पर इस तरीके से। देखिए इसका कलर ही चेंज हो गया है और बहुत ही बढ़िया देखिए आलू मटर methi ki sabji फ्रेंड्स बनती है। इस तरीके से ज़रूर बनाना। तो यहाँ पर अब डालेंगे मसाले। तो आधी चम्मच हल्दी मसाला डाल दिया, आधी चम्मच डाला है धनिया मसाला और स्वाद अनुसार इसमें ऐड कर दिया है नमक। तो पौन चम्मच लगभग नमक डाल दिया है और बढ़िया से कर देना है मिक्स। तो देखिए इस तरीके से मिक्स करना है और बढ़िया से जैसे ही मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें ऐड करनी है मटर। तो यहाँ पर बढ़िया से मिक्स कर लिया है, वैसे ही मटर मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। तो ताज़ी मटर होती है, पक जाती है, बाद में ही ऐड करना है इसमें।
तो बढ़िया से मिक्स कर देना है। उसके बाद अब इसमें ऐड करूँगी मैं मेथी। तो हरी मिर्च इसमें ही मैंने डाल ली थी, तो मैंने उसमें तेल में नहीं भूना है मिर्च को, इसी में ऐड करूँगी। तो सारी हरी मिर्च ही मैं इसमें डालूँगी। तो तीखी सब्जी, इसकी methi ki sabji बहुत ही बढ़िया लगती है। तो आप हरी मिर्च ज़्यादा ऐड करें और हरी मिर्च फ़ायदा भी करती है। आप लाल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन पूरी मैंने हरी मिर्च डाली है और बढ़िया से मिक्स कर दिया है। जैसे ही देखिए जो मेथी है वो मिक्स हो जाए, उसके बाद जो बची हुई मेथी है वो भी डाल देनी है। आप चाहे तो तुरंत मेथी जैसे पूरी डाल देनी है और थाली से ढक देना है, टाइम हो तो, नहीं तो इस तरीके से डाली। और मैंने थोड़ी सी मेथी बचा ली, इसका यूज मैं बाद में करूँगी। और बढ़िया से मिक्स कर देना है। तो बहुत ही बढ़िया लगती है आलू methi ki sabji सर्दियों में। इसको पूड़ी के साथ खाएँ, पराठा के साथ खाएँ, बहुत ही बढ़िया लगती है। इसको लंच बॉक्स में दें, जल्दी से झटपट से बन जाती है। और मेरी तो फेवरेट है मेथी आलू की सब्जी। मैंने इसको अब ढक दिया है, लो गैस पर इसको पकाना है और बीच-बीच में इसको चला देना है। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं, तो मैं सब्जी को थोड़ा पलट दे रही हूँ जिससे नीचे लगे ना। और गैस को हमेशा आपको लो रखनी है, हल्की कढ़ाई है तो, और भारी थोड़ी है तो लो से थोड़ी सी ज़्यादा रख सकते हैं। और उसके बाद नीचे लगे ना, ये ध्यान रखना है। और बीच-बीच में उसको उलटते पलटते ही पकाना है सब्जी को। और बहुत ही जल्दी बन जाती है क्योंकि आधा आलू पक चुका होता है ना, हम फ्राई कर लेते हैं। और बार-बार इस तरीके से उलटते पलटते हुए मैंने देखिए इसको सब्जी को पका लिया है। तो देखिए कितनी बढ़िया से ये देखिए मेथी मटर की सब्जी बनकर है तैयार। तो देखिए नीचे से देखिए बढ़िया से देखिए नीचे दिख रहा है ना लगते हुए एकदम जैसे चटक जाती है ना सब्जी, उस तरीके से एकदम बढ़िया से ये कढ़ाई छोड़ देती है सब्जी। तो देख आलू भी यहाँ पर पक चुका है, तो आप यहाँ पर कट करके देख सकते हैं कलछी से। तो बनकर है तैयार। तो जो देखिए मेथी मैंने बचा कर रखी थी ना पत्ती पत्ती, तो आप इसमें ऐड कर दूंगी और बढ़िया से इसको मिक्स कर देना है। तो ज़रूर बाद में डालें, जैसे हम बाद में जब कसूरी मेथी डालते हैं ना, तो जब हरी हरी मेथी आ रही है तो ये आप ऐड करिए। तो बढ़िया से बनकर है तैयार। कितनी बढ़िया है ना, इस तरीके से ज़रूर बनाएं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनती है और तीखी चटपटी सब्जी बढ़िया लगती है। तो बन चुकी थी सब्जी, तो इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ। तो बढ़िया से है ना तैयार। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर लेना फ्रेंड्स। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना। तो तैयार है तीखी चटपटी टेस्टी मज़ेदार आलू methi ki sabji matar dalkar, बहुत ही बढ़िया बनती है। इस सब्जी को आप रोटी पराठा पूड़ी के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और इस सब्जी के साथ आप अरहर की दाल भी बनाइए और चावल लीजिए, बहुत ही मज़ा आ जाता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। और सर्दियों में आप बनाइए ये बढ़िया से गर्मा गर्म ये आलू मेथी की मटर की सब्जी और साथ में बनाइए गर्मा गर्म पूड़ियाँ, मज़ा ही आ जाता है। तो एक बार ज़रूर फ्रेंड्स इस तरीके से ट्राई करना मेथी मटर की सब्जी। तो पसंद आई हो रेसिपी एक लाइक ज़रूर कर देना, लाइक करे बिना बिल्कुल भी नहीं जाना। और वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर एक कमेंट करना। फिर मिलते हैं।